हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रदीप सहगल और आप देख रहे हैं Sportskeeda Cricket. आईपीएल 2024 जो है वो मुंबई इंडियंस की टीम के लिए बेहद खास होने वाला है, क्योंकि मुंबई इंडियंस की टीम इस साल एक नए नवेले कप्तान के साथ आईपीएल में उतरने वाली है और ये नया नवेला कप्तान कोई और नहीं, ये होंगे Hardik Pandya. जी हां, पिछले 10 सालों से Rohit Sharma जो हैं वो मुंबई इंडियंस की टीम की कप्तानी कर रहे थे और उन्होंने इस टीम को पांच-पांच बार आईपीएल का चैंपियन भी बनाया। लेकिन अब मुंबई इंडियंस की टीम एक नए कप्तान के साथ आईपीएल में उतरने वाली है। तो नए कप्तान के अंडर उतरने वाली ये टीम जो है वो किस तरह का प्रदर्शन करेगी, इस पर सभी की निगाहें रहने वाली हैं। लेकिन देखिए, मुंबई इंडियंस के पास एक से बढ़कर एक धांसू खिलाड़ी मौजूद हैं जो इस टीम को एक बार फिर से आईपीएल जिताने का दमखम रखते हैं। तो ऐसे में आईपीएल 2024 में कैसी होगी मुंबई इंडियंस की सबसे मजबूत और सबसे ताकतवर प्लेइंग 11, इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले कर लीजिए एक छोटा सा काम। काम आपको क्या करना है, आपको Cric Rocket की ऐप को डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि ये ऐप आपको क्रिकेट का लाइव स्कोर अपडेट सबसे तेज और सबसे पहले बताती है। इस ऐप के सिर्फ नाम में ही रॉकेट नहीं है, ये रॉकेट की स्पीड से काम करती है और क्रिकेट का लाइव स्कोर अपडेट आपको सबसे तेज और सबसे पहले बताती है। तो फटाफट से Cric Rocket की ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। तो हम बात कर रहे थे कि आईपीएल 2024 में कैसी होगी मुंबई इंडियंस की सबसे ताकतवर प्लेइंग 11। लेकिन उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि इस टीम में आईपीएल 2024 के लिए कौन-कौन से खिलाड़ी मौजूद हैं। और देखिए, अगर हम मुंबई इंडियंस की टीम की बात करें तो इस टीम का नारा है दुनिया हिला देंगे, और ये टीम इस बार भी दुनिया हिलाने के लिए ही आईपीएल में खेलने उतरेगी। लेकिन यह देखना दिलचस्प होगा कि नए कप्तान के अंडर इस टीम का प्रदर्शन किस तरह का रहता है। Hardik Pandya ने जरूर गुजरात टाइटंस की टीम की कप्तानी करते हुए दमदार प्रदर्शन किया है और उसी की वजह से इस बार उन्हें मुंबई इंडियंस की कप्तानी सौंपी गई है। लेकिन दबाव इस टीम के कप्तान पर जरूर रहेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आईपीएल 2024 में कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलने उतरेंगे। सबसे पहले अगर हम विकेट कीपर्स की बात करें तो इस टीम में दो-दो दमदार विकेट कीपर्स हैं। एक है ईशान किशन, जिन्हें इस टीम ने 15 करोड़ रुपए की भारी भरकम रकम खर्च करके अपने बेड़े में शामिल किया था। और ईशान किशन जो हैं वो ओपनिंग भी कर सकते हैं, नंबर 3 पर बल्लेबाजी भी कर सकते हैं और तेज तर्रार पारी खेलते हैं। वहीं इस टीम के दूसरे विकेटकीपर बल्लेबाज हैं विष्णु विनोद। विष्णु विनोद भी बड़े-बड़े सिक्स लगाने के लिए जाने जाते हैं। पिछले आईपीएल में इन्हें कुछ मुकाबले खेलने का मौका मिला था, जहां पर इन्होंने ठीक-ठाक प्रदर्शन किया था। बात हो गई विकेटकीपर्स की, अब बात कर लेते हैं इस टीम के बल्लेबाजों की, इस टीम के बैटर्स की। जब मुंबई इंडियंस के बल्लेबाजों की बात आती है तो इसमें सबसे ऊपर नाम आता है इस टीम के पूर्व कप्तान Rohit Sharma का। Rohit Sharma तेजी से रन बना सकते हैं, मुंबई इंडियंस को ताबड़तोड़ शुरुआत दिला सकते हैं और वैसे भी इस सीजन में तो Rohit Sharma के प्रदर्शन पर सभी की निगाहें रहने वाली हैं। क्यों? क्योंकि इस खिलाड़ी से कप्तानी छीनी गई है। तो यह देखना दिलचस्प होगा कि Rohit Sharma का प्रदर्शन किस तरह का रहता है आईपीएल 2024 में। चलिए बात कर लेते हैं दूसरे बल्लेबाज की। तो दूसरे बल्लेबाज हैं Tim David. Tim David lower order में बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं और बड़े-बड़े शॉट्स लगाते हैं। यह खिलाड़ी मुंबई इंडियंस के लिए एक दमदार फिनिशर का किरदार निभा सकता है। बात कर लेते हैं मुंबई इंडियंस के तीसरे बल्लेबाज की। तो तीसरे बल्लेबाज हैं सूर्य कुमार यादव। स्काई का बल्ला जब चलता है तो विरोधी टीमों के पसीने छूट जाते हैं, क्योंकि ये खिलाड़ी मैदान के चारों तरफ शॉट्स लगाता है और अपने बल्ले का दम दिखाता है। बात कर लेते हैं मुंबई इंडियंस के अगले बल्लेबाज की, तो वो है तिलक वर्मा। तिलक वर्मा एक खब्बू बल्लेबाज हैं और ये भी पिछले आईपीएल में अपने बल्ले का दम दिखा चुके हैं। अगले बल्लेबाज की बात करें तो अगले बल्लेबाज हैं डिवॉल्ड ब्रेविस। इनको बेबी एबी कहा जाता है और ये भी एबी डिविलियर्स की तरह ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो ऐसे में इस खिलाड़ी पर भी सभी की नजरें रहने वाली है। बात कर ली हमने विकेटकीपर बल्लेबाजों की, हमने बल्लेबाजों की बात कर ली, अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर्स की। ऑलराउंडर्स की बात करें तो इस टीम के कप्तान का नाम सबसे ऊपर आता है Hardik Pandya। इस सीजन में हमें लगता है कि मुंबई इंडियंस के लिए नंबर चार पर बल्लेबाजी करेंगे और अपने ऑलराउंड प्रदर्शन से इस टीम को एक बार फिर से आईपीएल का चैंपियन बनाना चाहेंगे। बात कर लेते हैं अगले ऑलराउंडर की, तो इस टीम के पास जो अगला ऑलराउंडर है वो है Romario Shepherd. Romario Shepherd West Indies से आते हैं, तेज तर्रार बल्लेबाजी कर सकते हैं, बड़े-बड़े हिट्स लगा सकते हैं और ये टी ट्वेंटी स्टाइल में बैटिंग करने के लिए जाने जाते हैं, तो इसीलिए इन पर भी सभी की निगाहें रहने वाली हैं। अगले ऑलराउंडर जो इस टीम में है वो है नेहल वडेरा। नेहल वडेरा ने पिछले सीजन में अपने बल्ले का दम दिखाया था। अगला ऑलराउंडर जो इस टीम के पास है वो है शम्स मुलानी। इसके बाद अगर हम बात करें तो इस टीम के पास जेराल्ड कॉट्जे भी हैं, जिन्हें आईपीएल के मिनी ऑक्शन में मुंबई इंडियंस की टीम ने अपने बेड़े में शामिल किया था। जेराल्ड कॉट्जे के अलावा इस टीम के पास मोहम्मद नबी नाम का भी एक ऑलराउंडर है जो तेजी से बल्लेबाजी करने के लिए जाना जाता है और अपनी स्पिन गेंदबाजी से विरोधी टीमों के परखच्चे उड़ाता है। और यह खिलाड़ी जो है अफगानिस्तान से आता है और बड़े-बड़े तेज तर्रार शॉट्स लगाने के लिए जाना जाता है। और मोहम्मद नबी के बाद जो इस टीम के पास ऑलराउंडर है वो है शिवालिक शर्मा। इसके बाद जो ऑलराउंडर है उनका नाम है नमन धीर। तो ये है मुंबई इंडियंस के पास ऑलराउंडर्स की लिस्ट। तो हमने बात कर ली मुंबई इंडियंस के विकेट कीपर्स की, बल्लेबाजों की और ऑलराउंडर्स की। तो अब बात कर लेते हैं मुंबई इंडियंस के पास मौजूद गेंदबाजों की। जिस तरह से इस टीम के पास एक लंबी फेहरिस्त थी ऑलराउंडर्स की, उसी तरह से इस टीम के पास गेंदबाजों की भी एक अच्छी खासी तादाद जो है वो मौजूद है। इनमें सबसे ऊपर नाम आता है जसप्रीत बुमराह का।
बूम बूम बुमराह अपनी गेंदबाजी से कर देते हैं विरोधी बल्लेबाजों को गुमराह। तो ऐसे में बुमराह इस टीम के लिए तेज गेंदबाजी करते हुए दिखाई देंगे हमें आईपीएल 2024 में। तो जसप्रीत बुमराह के बाद जो अगला गेंदबाज है वो है जेसन बेहरनडॉर्फ। इन्होंने मुंबई इंडियंस के लिए पिछले सीजन में ठीक ठाक प्रदर्शन किया था और ये इस सीजन में भी आपको जसप्रीत बुमराह के साथ तेज गेंदबाजी करते हुए दिखाई दे सकते हैं। अगले खिलाड़ी जो इस टीम में गेंदबाजी करते हुए दिखाई देंगे कुमार कार्तिकेय। ये स्पिन गेंदबाजी करते हैं, अपनी फिरकी के फंदे में बड़े बड़े खिलाड़ियों को फंसा सकते हैं। अगले गेंदबाज हैं आकाश मधवाल। आकाश मधवाल ने पिछले सीजन में मुंबई इंडियंस के लिए कुछ मुकाबले खेले थे और उनका प्रदर्शन काफी ज्यादा शानदार रहा था, दमदार रहा था। इसके अलावा इस टीम के पास सचिन तेंदुलकर के बेटे अर्जुन तेंदुलकर भी मौजूद हैं। उन्होंने भी पिछले सीजन में कुछ मुकाबले खेले थे, उनका प्रदर्शन भी ठीक ठाक रहा था। इसके अलावा मुंबई इंडियंस के पास पीयूष चावला भी मौजूद हैं, जो अपनी स्पिन गेंदबाजी और अपने अनुभव से विरोधी टीमों को अपने फंदे में फंसा सकते हैं और मुंबई इंडियंस को विकेट दिला सकते हैं। इसके अलावा मुंबई इंडियंस के पास है दिलशान मधुशंका, जो कि अपनी तेज तर्रार गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं। इसके अलावा मुंबई इंडियंस के पास जो गेंदबाज हैं उनमें नुवान तुषारा हैं, जिन्होंने हाल ही में हैट्रिक ली है। इसके अलावा अंशुल कंबोज हैं और श्रेयस गोपाल जो हैं वो भी इस टीम में एक स्पिनर का किरदार निभा सकते हैं। तो यह है मुंबई इंडियंस के गेंदबाजों की पूरी की पूरी लिस्ट। हमने मुंबई इंडियंस के विकेट कीपर्स भी देख लिए, हमने इस टीम के बल्लेबाज भी देख लिए, ऑलराउंडर्स भी देख लिए और गेंदबाज भी देख लिए। अब बात कर लेते हैं कैसी होगी मुंबई इंडियंस की सबसे स्ट्रांग और सबसे मजबूत प्लेइंग 11 जो आपको आईपीएल 2024 में खेलते हुए दिखाई दे सकती है। देखिए, अगर हम मुंबई इंडियंस के ओपनर्स की बात करें तो इस टीम के लिए ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे Rohit Sharma और ईशान किशन। ये दोनों ही मुंबई इंडियंस को ताबड़तोड़ शुरुआत दिला सकते हैं और तेजी से रन बना सकते हैं। तो ऐसे में इन दोनों खिलाड़ियों पर मुंबई इंडियंस को अच्छी शुरुआत दिलाने का दारोमदार रहेगा। नंबर तीन पर आपको खेलते हुए दिखाई देंगे सूर्य कुमार यादव। स्काई जब जब मैदान पर आते हैं अपने 360 शॉट्स दिखाते हैं और विरोधी टीमों के पसीने छुड़ा देते हैं। नंबर चार की बात करें तो कप्तान Hardik Pandya आपको नंबर चार पर खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि गुजरात टाइटंस के लिए भी वो नंबर चार पर ही खेलते थे। और सबसे अच्छी बात यह है कि Hardik Pandya के पास तेजी से रन बनाने और पारी को संवारने की कला भी है। नंबर पांच की बात करें तो नंबर पांच पर आपको खेलते हुए दिखाई देंगे तिलक वर्मा, जिन्होंने मुंबई इंडियंस के लिए पिछले सीजन में शानदार प्रदर्शन किया था और उम्मीद यही है कि वो इस बार भी वैसा ही प्रदर्शन करके दिखाएंगे। नंबर छह की बात करें तो टिम डेविड आपको नंबर छह पर खेलते हुए दिखाई देंगे और मुंबई इंडियंस के लिए बेहतरीन फिनिशर का किरदार निभाएंगे। नंबर सात की बात करें तो नंबर सात पर आपको दिखाई देंगे मोहम्मद नबी। अफगानिस्तान का यह पूर्व कप्तान जो है वो तेज तरार बल्लेबाजी भी कर सकता है और पारी को दमदार तरीके से फिनिश भी कर सकता है। इसके साथ ही साथ ये अपनी स्पिन गेंदबाजी से विकेट भी चटका सकता है। नंबर आठ की बात करें तो नंबर आठ पर आपको दिखाई देंगे जेराल्ड कॉट्जे। जेराल्ड कॉट्जे जो हैं वो तेज तर्रार बल्लेबाजी भी करते हैं और तेज गेंदबाजी से विकेट भी चटकाते हैं। और दक्षिण अफ्रीका के इस खिलाड़ी को मुंबई इंडियंस ने आईपीएल के मिनी ऑक्शन में ठीक ठाक रकम देकर अपने बेड़े में शामिल किया था। अब बात कर लेते हैं अगले खिलाड़ी की, तो अगले खिलाड़ी होंगे पीयूष चावला। पीयूष चावला तो इस टीम में पक्का रहने वाले हैं क्योंकि वो अपनी स्पिन गेंदबाजी से अपने कप्तान को विकेट दिलाएंगे और विरोधी टीमों के पसीने छुड़ाएंगे। नंबर 10 की बात करें तो नंबर 10 पर रहेंगे जेसन बेहरनडॉर्फ, जो लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज हैं और इनकी तेज तरार गेंदें जो हैं वो विरोधी टीमों के बल्लेबाजों का इम्तिहान लेगी। नंबर 11 पर रहेंगे boom boom Bumrah. Boom boom Bumrah आएंगे, विकेट चटकाएंगे और विरोधी टीमों के पसीने छुड़ाएंगे। कुछ ऐसा ही चाहेंगे मुंबई इंडियंस के फैंस कि जसप्रीत बुमराह आईपीएल 2024 में दमदार प्रदर्शन करें और एक बार फिर से इस टीम को आईपीएल का चैंपियन बना दे। तो दोस्तों ये है मुंबई इंडियंस की सबसे मजबूत और सबसे ताकतवर प्लेइंग 11। चलिए एक बार फिर से आपको दिखा देते हैं। Rohit Sharma और ईशान किशन आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे। नंबर 3 पर सूर्य कुमार यादव, नंबर 4 पर कप्तान Hardik Pandya, नंबर 5 पर तिलक वर्मा, नंबर 6 पर टिम डेविड, नंबर 7 पर मोहम्मद नबी, नंबर 8 पर जेराल्ड कोएट्ज़ी, नंबर 9 पर पीयूष चावला, नंबर 10 पर जेसन बेहरनडॉर्फ और नंबर 11 होगा जसप्रीत बुमराह के नाम। तो दोस्तों ये है मुंबई इंडियंस की सबसे स्ट्रांग और ताकतवर प्लेइंग 11 जो देखने में काफी दमदार लग रही है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या Hardik Pandya पहली बार कप्तानी करते हुए मुंबई इंडियंस को आईपीएल का चैंपियन बना पाएंगे? क्या Hardik Pandya मुंबई इंडियंस को एक बार फिर से आईपीएल की ट्रॉफी जिता पाएंगे? सबकी निगाहें इसी पर रहने वाली हैं और कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं। हमें पूरी उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो SportsKeeda Cricket के यूट्यूब चैनल और Facebook पेज को Subscribe और लाइक कर लीजिए ताकि आपको क्रिकेट के latest updates सबसे तेज और सबसे पहले मिल सके। तो अपने दोस्त प्रदीप सहगल को दीजिए इजाजत, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। बाय, टेक केयर।